Hey everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 by Truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है वो इस तरह से है कि आपके जीवन में क्या है जो अनसुना है, अनदेखा है। Maybe you don't know that what is going to come in your life, but it is surely coming. So कभी कभार हम देख नहीं पाते हैं, हमारे सेंसेस उसको मेजर नहीं कर पाते हैं। सो, देख लेते हैं कि आपकी ज़िंदगी में ऐसा क्या ज़रूर होने वाला है जिससे आप काफ़ी ज़्यादा प्रभावित भी होंगे, क्या आने वाला है जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होगा। So what is unseen, so what is unheard, but it is definitely coming towards you. So ये इंटरेस्टिंग टॉपिक को जानने के लिए पूरा रीडिंग को देखें, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, इंस्टाग्राम में फॉलो करें at Sudakshina one three six nine. For daily reels you can follow me on Instagram. Universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनकी ज़िंदगी में क्या आने वाला है जो अनसीन है, अनहर्ड है, जो अनदेखा है, अनसुना है, बट ज़रूर आ रहा है मेरे व्यूअर्स की ज़िंदगी में। प्लीज़ बताएं universe. Thank you universe, thank you spirits and thank you guides. Please बताएं, thank you universe. Okay, so first card हमारे पास है फोर ऑफ कीज। ओके, दो कार्ड आ चुका है, two of scrolls. I don't know, this card always comes. Seven of keys. Okay, हमारे पास आ चुका है the king of roses. Okay, we do have the lookout. यहाँ पे है हमारे पास Hilarion, two of keys, the treasure, one of scrolls on track. Right, the divine physician, caught in the ruins. Bottom of the deck we do have the journey, seven of roses. I hope you can see the cards properly. Hmm.
सो, मुझे यहाँ पे दिख रहा है टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन वृषभ कन्या मकर राशि यहाँ पे है। We do have Aquarius Gemini Libra Kumbh Mithun Tula राशि कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो कर्क वृश्चिक और मीन राशि। हम्म water sign air sign fire sign is there ठीक है। टॉरस है इंपॉर्टेंट वृषभ राशि यहाँ पे इंपॉर्टेंट है एक्वेरियस कुंभ राशि यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। Okay so we do have numbers important as two two हो सकता है ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू आप देखते हैं, या फोर ट्रिपल फोर हो सकता है आप देखते हैं मे बी सिक्स सिक्स हो सकता है सेवन हो सकता है, ठीक है सिक्सटीन सेवनटीन या सिक्स सिक्स सेवन सेवन आप देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट मंथ्स हो सकता है June July February January you can say like that May August and November तो चलो शुरुआत करते हैं। सो, क्या अनदेखा है क्या अनसुना है बट ज़रूर आपकी ओर आ रहे हैं। देखो जब हम कुछ चीज़ हासिल करने जाते हैं वो थ्योरी इसी तरह से ही होता है कि ऑपोजिट फोर्स जो है जैसे विरोधी पक्ष हो सकता है ऑपोजिशन हो सकता है वो आपके जो रास्ता है उसके बीचों बीच में आ जाता है। लेकिन क्या हम रुके हुए रहेंगे? नहीं। मुझे यहाँ पे नहीं दिख रहा है कि आप रुके हुए रहेंगे। आपको कोई रोक भी सकता है। You are unstoppable ठीक है, चाहे कोई भी परेशानी हो, संकट हो, लेकिन with the help of proper guidance and motivation आप उस चीज़ को प्राप्त करते हुए दिखाई दे रहे हो। मे बी आपको नहीं लग रहा है इस सिचुएशन पे but in the distance I future I can see like that you are achieving I can give you like this type of example if you can see the road यहाँ पे क्या है, एक ब्लॉकेज बना। किसी ने जानबूझ के किया। और जब भी मैं इस कार्ड को देखती हूँ, मुझे इस तरह से ऐसा महसूस होता है कि वो आपने शायद वो पिक्चर देखा होगा। I don't know where and how I don't know but मुझे इस तरह से सिमिलैरिटीज लगता है कि उस मूवी में दिखाया गया था। It was a haunted movie जहाँ पे वो दोनों इसी तरह एक बगी विद हॉर्स जा रहे थे हस्बैंड वाइफ या पार्टनर्स और जानबूझ के जो इविल एनर्जी है, वो इस रास्ते पर रुकावट कर रहे थे, ताकि ये दोनों एस्केप ना कर पाए, भाग ना पाए या अपने जान जो है वो बचा ना पाए। सो, मुझे यहाँ पे दिख रहा है चाहे आपकी शत्रु जितनी भी कोशिश करे लगातार कोशिश करे आपको रोकने का क्या आप नहीं करोगे यहाँ पे आपके हाथ में क्या है?
एक्स है राइट सो आप उससे डेफिनेटली इस लकड़ी को आप काटोगे ज़रूर and definitely you can go because this is also like a chariot आप डेफिनेटली स्टॉप नहीं होंगे। आप आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हो और जितना आप आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हो, उतना ही वो जो एक सक्सेस की, जो एक सफलता की, जो एक शिखर है, वहाँ पे आप पहुँचते हुए वहाँ पे दिखाई दे रहे हो। मुझे दिख रहा है यहाँ पे ऐसा ज़रूर आपके साथ हुआ होगा कि जब आपके ज़िंदगी में संकट आया, ठीक है, तब आपके पास सिर्फ़ भगवान के जो आप बोल सकते हैं कि हेल्प था और किसी ने आपको कोई मदद करने की भी कोशिश नहीं की। But you already helped many people in the in the past बहुत सारे लोगों को आपने खुद मदद किया है, अपने जान जोखिम में डाल के अपने मदद किया है। But they in return did not pay you ठीक है, कुछ भी आपको फेवर रिटर्न नहीं किया है उन्होंने। मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, जब आपकी हालत बहुत नाजुक था, तब उनको आपका साथ देना चाहिए था but they did not give it to you basically उस तरह से मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आई डू फाइंड कि अभी भी मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आप इन फ्यूचर ऐसे कम्युनिटी को ज्वाइन करें, ऐसे संघ को, ऐसा एक ऐसा ग्रुप को आप ज्वाइन करने वाले हैं जहाँ पे मोर और लेस आप ही के जैसे लोग आपको मिल रहे होंगे। ऐसा है कि आपके मेंटालिटी के साथ शायद लोगों की मेंटालिटी नहीं मैच करता, पर आने वाले समय में शायद आपको दिखाई नहीं दे रहा है। But I do find like that you are going to join a community, you are going to join an organization जहाँ पे मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि yes, you will find finally the treasure box. Those people will be like treasure to you. उन लोगों को मिलने के बाद, मुलाकात होने के बाद या अपने सोलमेट के साथ मुलाकात होने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि जैसे मैंने एक बॉक्स में खजाना ही मुझे मिला है और कुछ नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल में मैं आपको बता देती हूँ क्या होता है। व्हेन वी प्ले गेम्स, जब वो गेम खेलते हैं ना ऑनलाइन पे, तब वो ट्रेजर बॉक्स आप देखना कितना लेवल क्रॉस करने के बाद वो ट्रेजर बॉक्स हमें मिलता है। कभी खेल के देखना वो ट्रेजर बॉक्स, ठीक है। We use to play a lot. So वो ट्रेजर बॉक्स जब तक नहीं मिलता है तब तक बहुत सारी चीज़ ढूंढना पड़ता है, लोकेशन देखना पड़ता है, मैच कराना पड़ता है। सो, मुझे यहाँ पे दिख रहा है वो जब ट्रेजर बॉक्स मिल जाता है और वाह, और कुछ नहीं चाहिए, शांति ही शांति। सो, यहाँ पे मुझे दिख रहा है एक ग्रुप, एक पर्टिकुलर फ्रेंड्स ग्रुप हो सकता है आपके, या आपके प्रोफेशन के बराबर कुछ फ्रेंड्स हो सकते हैं, कलीग्स हो सकते हैं, जिनको मिलने के बाद आपको लगेगा ज़रूर कि जैसे भगवान ने मेरे लिए बहुत आशीर्वाद इसी रूप में भेजा है, क्योंकि वो आपको मदद करने वाले हैं। ठीक है, they are going to give you the proper advice and guidance. If you are a student, अगर आप एक स्टूडेंट हैं, मुझे दिख रहा है ऐसे कॉलेज, ऐसे यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन ज़रूर होंगे जहाँ पे फैसिलिटीज़ की पूरी तरह से उपयोग आप करेंगे। और दूसरा चीज़ है कि वहाँ पे भी जो टीचर्स एंड प्रोफेसर्स होंगे या लेक्चरर्स होंगे, इवन विजिटिंग फैकल्टीज़ भी होंगे, तो वो भी आपको जैसे केयर एंड अटेंशन देंगे, क्योंकि वहाँ पे स्टूडेंट्स को उतना ही केयर एंड अटेंशन मिलता है। वहाँ पे ऐसा नहीं है कि सीनियर्स लोगों को मिलता है, जूनियर्स को नहीं मिलता है, नहीं। अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल है तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है एक ट्रेनिंग के बाद बहुत कुछ आपका जो, आप जो चीज़ नहीं कर पाते थे, आपके स्किल्स नहीं थे जिसमें, वहाँ पे भी आप खुद ही देखोगे कि आप बहुत कुछ सीख चुके हैं पहले से। You will go through a period of learning and discovery. सीखोगे और खोजोगे, इस तरह से इन्वेंट करते जाओगे। बहुत सारे रेफरेंस आप लोगों को दिया जाएगा, जिस रेफरेंस की वजह से जब आप उन लोगों को मिलेंगे तब आपको पता चलेगा कि आप एक राइट वे, एक सही रास्ता से ही आप जा रहे हो। अगर आपको कुछ गलत लोग भी मिल रहे होंगे तभी भी आपको with your psychic intuition you will find out. यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है, I do find like that इसका जो शिप है, इसका जो जहाज है, बिल्कुल ये जल चुका है और कुछ बाकी रहा ही नहीं। लेकिन ये इंसान जो है अपनी जान जोखिम में डाल रहे हैं और ये इंसान चाहते हैं कि इनको कोई रेस्क्यू करे, लेकिन ये इनको मिल नहीं रहा है। बट इनकी किस्मत में डेफिनेटली हेल्थ तो आएगा ही, क्योंकि ये इंसान लोगों की जान ऑलरेडी बचा चुके हैं। They are like the healer. This is actually the star card. Star ऐसे ही नहीं बना जाता। स्टार के पीछे बहुत ज़्यादा राज भी होते हैं, बहुत ज़्यादा सीक्रेट्स भी होते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत भी होता है। ठीक है, तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है जिस तरह से आपने मेहनत करके सबका दिल जीता है, and definitely I do find कि उस वक्त आपको फेवर रिटर्न नहीं किया गया या आपको नेम फेम रेपुटेशन मिलने में प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। I do understand that, but वो चीज़ आपको हासिल होगा ही होगा। I do find like that you are going to achieve a lot.
वो रात, वो अंधेरा था। सुबह जो रोशनी होगी, वो आपका होगा। ठीक है? ऑल राइट मे बी आपकी जो परेशानी है कि आप कुछ चीज़ों को, ठीक है? मुझे यहाँ पे दिख रहा है कुछ लोग बैचलर से एक सिंगल रूम में आप रहते हैं, ठीक है? या आपको लगता है कि ये जो जीवन है बहुत बोरिंग सा है, कोई बात करने ढंग का है नहीं, ठीक है? अभी किसी को, किसी के साथ हम एंगेज भी नहीं हो पा रहे हैं ड्यू टू फाइनेंशियल क्राइसिस। हम क्या करें, हम अपने फैमिली के पास चले जाए, वापस लौट जाए घर में, तो देर आर डिफरेंट प्रॉब्लम्स। तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है आप राइट ट्रैक में हो, आप गलत राह पे नहीं जा रहे हैं। You will find your destination, ठीक है? चाहे आप कोई भी जगह से आप जाओ, आप अपने डेस्टिनेशन पे ज़रूर पहुँचते हुए दिखाई दे रहे हो। And I do find like that कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आपने अपने आप को बंद कमरे में ही ना पूरी तरह से आप ऐसा कर लिए हो, आप किसी के साथ बात करना मन नहीं कर रहा है, ठीक है, आँसू आ रहे हैं, पास्ट के बारे में सोच सोच के परेशान हो रहे हो, and you are not finding interest in anything. मुझे इस तरह से दिख रहा है कि you are lacking something in your life, but जब भी रात होता है तभी आपको ऐसा फीलिंग्स होता है कि नहीं मेरे पास है कुछ नहीं, कुछ भी नहीं है, होता है फिर भी आपको लगता है नहीं है। So what is coming towards you is on the right track, right location, right destination, right partner, right philosopher, right guide who will guide you also. ठीक है, ऐसे पार्टनर जो आपके साथ रहेंगे जब आपकी ज़रूरत होगी, जब आप संकट में होंगे वो अपना साथ देंगे। आई टोल्ड यू ना, यहाँ पे भी देखो with the 16 card, this is like the tower, जहाँ पे ये इंसान जो है आपके साथ है, जो भी प्रॉब्लम्स है वो आपके साथ है, लेकिन आपको छोड़ के नहीं जा रहे हैं। जो छोड़ के जाते हैं वो रियल लोग तो होते नहीं है। So in this journey I do find like that yes you are going to achieve it. And ये शायद जो सूरज आप देख रहे हैं, so of course I can feel like this energy, बहुत अच्छा एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रहा है। कुछ लोग गंगा के घाट में या किनारे में रहते हैं आप लोग, गंगा घाट या सामने है हो सकता है आपका, या maybe you live in front of any water body उस तरह से, या आप कोई पोर्ट के सामने रहते हैं। आई डू फाइंड हम्म अच्छा, इन फ्यूचर मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि कुछ लोगों का करियर बन सकता है if you do trade and commerce, ठीक है, अगर आप पैकिंग, पैकेजिंग, ठीक है, प्रोसेसिंग या फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज जहाँ पे लेबलिंग होगा, जहाँ पे ऑफ कोर्स सील्ड होगा चीज़ें, कोई भी फूड आइटम्स, कंटेनर्स, उस तरह के बिजनेस आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। कुछ लोगों के लिए ट्रांसपोर्टेशन बिजनेस अच्छा हो सकता है। अगर आप कोई भी कार रेंट में दे रहे हो या अगर आप लॉरीज रख रहे हैं, ट्रक रख रहे हैं for loading, unloading, packaging, distribution, अगर आपकी डिस्ट्रीब्यूशन प्रोसेस है तो वहाँ पे भी मुझे दिख रहा है प्रॉफिट आप कमा रहे हैं। अगर आपके कोई डिज़ाइनिंग, ठीक है, स्टूडियो है, तो अगर आप वहाँ पे बैठ के कुछ कम ही इन्वेस्टमेंट्स में आपका हो सकता है। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आपके अंदर जो क्रिएटिव एनर्जी है ना, उसमें आपका कम इन्वेस्टमेंट में आप बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइंस क्रिएट करने वाले हैं और वो डिज़ाइन क्रिएट करने के बाद शायद आप क्लाइंट्स को देंगे और क्लाइंट अप्रूव भी कर देंगे। So you can be a very good interior designer in the future. या किसी भी तरह का लेआउट डिज़ाइन करना, ठीक है, आर्किटेक्ट वाला जॉब जो है वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। सो, मैंने आपको कुछ भी यहाँ पे दिया है कि किस किस जॉब आपके लिए शायद एक अपॉर्चुनिटी के रूप में आए, शायद आपको अभी नहीं पता चल रहा है। So this is unseen, this is unheard, but it is definitely coming towards you. इस डेक से भी देख लेते हैं, यहाँ से हम तीन कार्ड ही लेंगे। So what is unseen, what is unheard, but it is definitely coming to my viewers. Universe please guide करें। देखो खुद ही आ गया एक कार्ड, देखा, four of pentacles, okay, two of wands, देखा, the wheel of fortune. So मैंने आपको यही कहा है कहीं ना कहीं पे with the page of swords. यहाँ पे मुझे इस तरह से ही दिख रहा है चीज़ें कि आ, एक ऐसे ग्रुप के साथ आपका बातचीत होना, कन्वर्सेशन, बहुत डीप डीप कन्वर्सेशन, ऐसा नहीं कि हल्के में, और जो भी ईमानदार लोग आपके साथ है वो आपके साथ रहेंगे जीवन भर तक, गारंटीड। जिसका आपके साथ कोई भी लेना देना नहीं होगा, जो आपके पीठ पीछे खंजर भोंकने के लिए जैसे तैयार है वो उस ग्रुप से निकल जाएगा और आप उसको पकड़ भी लेंगे। आपको पता चल जाएगा शायद आपके ऑफिस में या कॉलेज में या कहीं पे भी आपके पीठ पीछे कौन गॉसिपिंग कर रहे हैं, कौन चिट चैट कर रहे हैं, कौन आपको बुली करना या हैरेसमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे दिख रहा है कोई ऐसा है, मेल और female both I can see कि आपके लिए ऐसा है कोई, जैसे कोई तैयार बैठा है, किसी को कोई मौका चाहिए, ठीक है, आपको हैरास करने का या आपको डिस्टर्ब करने का, उस तरह से मुझे दिख रहा है। But it is your own fortune जो नहीं हो पाएगा, जो उनका बैड लक चलेगा। मैं आपको बोल रही हूँ उनका बैड लक चलेगा। जो ऐसा करने वाले हैं वो कामयाब तो बिल्कुल नहीं होंगे।
सो मे बी अगर जब भी, जैसे मैंने आपको कहा कि आपके रियल एस्टेट बिजनेस अगर है तो वो भी बहुत ज़्यादा फ्लरिश करेंगे, उसमें भी आपको बहुत कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे, काफ़ी ज़्यादा आप ना जो भी क्लाइंट्स आएंगे उनके साथ अच्छा अच्छा डील्स कर पाएंगे, ठीक है, उनको कन्विंस कर पाएंगे, ठीक है, वो आपसे कन्विंस्ड होंगे, वो आपके साथ एग्री करेंगे कि आप जो बोल रहे हो वो सही बोल रहे हो। आप उनको फैसिलिटीज़ दिखाओगे तो लोगों को दूसरे जगह पे जाने का मौका ही नहीं दोगे आप। आप उस बिजनेस डील को अपने ही हाथों से आप कॉन्ट्रैक्ट को जीत लोगे। सो, यहाँ पे मुझे विनिंग तो दिखाई दे रहा है, लेकिन एक ऑब्स्टेकल भी अगर आया तो वो एक टाइम की बात मुझे दिखाई दे रहा है। It's a short period of time and nothing other than that, very frankly speaking, okay, in my channel. So last में देख लेते हैं आपके लिए क्या है। What's the advice for you? Guidance तो देखना ही पड़ेगा। सो what's the guidance universe, please मेरे व्यूअर्स के लिए Guidance दीजिए please. Okay, pearls before swine, यहाँ पे ठीक है मैं एक साथ बोल देती हूँ। Wish fulfilling gem, six number यहाँ पे आया है। क्लेम करना है इस रीडिंग को by six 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 thirty six guardian. Okay, Kali Mata आ गई है, three scarlet woman. Okay, so this is the empress card, basically this is the lovers card. Okay, देखो आ, अगर आप किसी को बहुत ज़्यादा अहमियत दे रहे हो तो आपके लिए एडवाइस है कि वो उस योग्यता रखते हैं या नहीं कि आपके अच्छे चीज़ उनको मिले, ठीक है, आपके अच्छे व्यवहार मिले या आपके प्रॉपर्टीज़ मिले या कुछ भी हो सकता है, ठीक है। एंड अगर आप अडॉप्ट करना चाहते हैं भी किसी को तो मुझे यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है, if you think that it is better to adopt, किसी को अगर अडॉप्ट करना चाहते हो आप, so you can go through the process. कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपके बहुत दिन का एक ख्वाहिश था, लेकिन शायद आपने उसको सप्रेस कर दिया, मतलब पूरी तरह से आपने आ, उसके बारे में और नहीं सोचा, you forgot about that thing, ठीक है। बट वही मुझे दिख रहा है रिफ्लेक्शन। एंड कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे ये भी दिखा रहा है कि एक जेन्युइन रिलेशनशिप जैसे आपकी ओर आ रहा है, एक genuine, very genuine, very caring, ठीक है, उस तरह से। सो, जो आपके लिए सही है वो आप ज़रूर करना, किसी के लिए अपने एनर्जी को वेस्ट मत करना जो उसका योग्यता बिल्कुल नहीं रखते हैं, जो खाम खा आपका समय बर्बाद कर रहे हैं और कुछ नहीं, ठीक है। So this is all about today's reading guys. I hope you like it and you will understand it also within few days. So this is all about today's reading. Thank you guys for everything.